नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। आज है 6 अक्टूबर, दिन शुक्रवार। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। Bihar में बंद होंगे manual challan. अपनी मांगों को लेकर अनिश्चितकालीन हड़ताल पर डटी हैं सेविका और सहायिका। Bihar दारोगा के लिए फॉर्म भरते समय इन बातों का रखे ख्याल। dengue के मरीजों हेतु platelets की उपलब्धता से संबंधित आवश्यक सूचना। हरभजन सिंह ने सूर्य कुमार यादव को लेकर दिया बड़ा बयान। अब चले बढ़ते हैं Bihar के अब तक की 25 बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। ISRO में अप्रेंटिसशिप के पदों पर निकली भर्ती। इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन की ओर से टेक्नीशियन अप्रेंटिस और ग्रेजुएट अप्रेंटिस के बम्पर पदों पर भर्ती निकाली गई है। इस भर्ती के लिए नोटिफिकेशन भी एसएससी की ऑफिशियल वेबसाइट www.bssc.gov.in पर जारी किया जा चुका है। बता दें कि इन पदों पर उम्मीदवारों का चयन वॉक इन इंटरव्यू के माध्यम से किया जाएगा। ऐसे में जो भी उम्मीदवार इसके लिए आवेदन करना चाहते हैं उन्हें साक्षात्कार वाले दिन आवेदन पत्र भरने के लिए nats.education.gov.in या sdcenter.org website के माध्यम से पोर्टल पर पंजीकरण करके print out walk in interview के समय जमा करना होगा। इसके लिए अगर शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो उम्मीदवार को पद के अनुसार मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय संस्थान से प्रथम श्रेणी में न्यूनतम पैंसठ प्रतिशत अंकों के साथ इंजीनियरिंग डिग्री तीन वर्षीय इंजीनियरिंग डिप्लोमा प्राप्त किया होना चाहिए। इसके अलावा जो उम्मीदवार अंतिम वर्ष या सेमेस्टर में पढ़ रहे हैं वह भी इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। बता दें कि वॉक इन इंटरव्यू कल यानी कि 7 अक्टूबर को सरकारी पॉलिटेक्निक कॉलेज कलमससेरी जिला एर्नाकुलम केरल में आयोजित किया जा रहा है। Bihar में बंद होंगे manual challan. यातायात के अपर पुलिस महानिदेशक सुधांशु कुमार के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया है कि राज्य के वे 18 पुलिस जिले जहां अभी manual challan काटा जा रहा है वो 30 नवंबर तक बंद हो जाएंगे। यानी कि 30 नवंबर के बाद से इन पुलिस जिलों में manual challan काटना बंद कर ई चालान काटने की शुरुआत की जाएगी। बता दें कि एडीजी के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार जुलाई महीने में राज्य के जिन जिलों में manual challan बंद की गई है उनमें Bihar की राजधानी patna समेत गया, muzaffarpur, भागलपुर, छपरा, आरा, Bihar शरीफ, दरभंगा, munger, बेगूसराय, purnea और katihar शामिल है। वहीं दूसरे चरण में नवगछिया, मोतिहारी, बक्सर, madhubani, rohtas, vaishali, samastipur, siwan, nawada और बेतिया में manual challan बंद किया गया है और अब शेष जिलों में भी नवंबर तक manual challan को बंद कर दिया जाएगा। वहीं अब अधिकारी को बॉडी वार्न कैमरा लगी वर्दी पहनना भी अनिवार्य हो गया है। Bihari Birthday Special में आज हम बात करेंगे संजय मिश्रा के बारे में। संजय मिश्रा का जन्म आज ही के दिन उन्नीस में हुआ था। यह एक भारतीय फिल्म के हास्य अभिनेता हैं। इन्होंने अधिकतर हिंदी फिल्मों तथा टेलीविजन धारावाहिकों में अभिनय किया है। 2015 में इन्हें आंखों देखी के लिए Filmfare critic award for best actor से नवाजा गया। वह हाल ही में टोटल धमाल में दिखाई दिए। संजय मिश्रा ने अपने पहला अभिनय जो कि एक टेलीविजन धारावाहिक में चाणक्य में किया था। इससे पहले इन्होंने अमिताभ बच्चन के साथ भी कार्य करने का मौका मिला था। संजय मिश्रा ने 2006 में लगातार एक के बाद एक सुपरहिट फिल्में गोलमाल, फन अनलिमिटेड और धमाल में काम करने का मौका मिला। इनके अलावा ये 2015 की एक और हिट फिल्म प्रेम रतन धन पायो में भी कार्य करने का मौका मिला है। संजय मिश्रा ने भारत की पहली पीओवी यानी पॉइंट ऑफ व्यू तकनीक को लेकर बनी हिंदी फिल्म राखोस में मुख्य भूमिका निभाई है। बता दें कि उनके डायलॉग ढूंढू जस्ट चिल और फिल्म वन टू थ्री में उनकी कॉमिक टाइमिंग से उन्हें काफी पहचान मिली है। अपनी मांगों को लेकर अनिश्चितकालीन हड़ताल पर डटी हैं सेविका और सहायिका। पिछले एक सप्ताह से Bihar में सेविका और सहायिका के द्वारा लगातार अपने पांच सूत्री मांगों को लेकर सरकार के खिलाफ हड़ताल जारी है और साथ ही इनके द्वारा सरकार पर वादा खिलाफी करने का आरोप भी लगाया गया है। सेविका और सहायिका का कहना है कि उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव के द्वारा बार बार कहा जाता था कि अगर उनकी सरकार आएगी तो वे हमारा मानदेय दुगना कर देंगे, लेकिन अब तक उनकी ओर से इसके लिए कोई पहल नहीं की गई है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि सेविका और सहायिका की ओर से सरकार से जो मांगे की जा रही है उनमें अतिरिक्त प्रोत्साहन राशि, ग्रेच्युटी भुगतान, सरकारी कर्मचारी का दर्जा, मानदेय में वृद्धि और प्रधानमंत्री बीमा सुरक्षा योजना का लाभ शामिल है। Bihar के आठ जिलों में खुलेंगे 190 से अधिक चार्जिंग स्टेशन। इन दिनों Bihar में इलेक्ट्रिक वाहनों की संख्या दिन प्रतिदिन बढ़ती जा रही है। इसी को देखते हुए बहुत जल्द ही Bihar के आठ जिलों में पायलट प्रोजेक्ट के तहत लगभग 190 चार्जिंग सेंटर खोले जाने वाले हैं। बता दें कि जिन आठ जिलों में चार्जिंग सेंटर खोले जाएंगे उनमें Bihar की राजधानी patna समेत गया, भागलपुर, muzaffarpur, purnea, भोजपुर, saran व गोपालगंज शामिल है। मालूम हो कि इन चार्जिंग सेंटरों का निर्माण वर्ष 2024 तक राज्य में बढ़ने वाले इलेक्ट्रिक गाड़ियों की संख्या को देखते हुए किया जा रहा है। ऐसे में विभाग की ओर से इसको लेकर लोगों से आवेदन मांगा जाएगा और साथ ही इसको लेकर सेंटर का क्षेत्रफल भी तय होगा और इसी वर्ष इसको लेकर इन जिलों से आवेदन मांगे जाएंगे। बता दें कि यह चार्जिंग स्टेशन निजी भागीदारी में शुरू किया जाएगा। इन चार्जिंग स्टेशन पर निजी व सरकारी बस, कार, बाइक सभी तरह की गाड़ियां चार्ज हो जाएंगी और इसके लिए वाहन मालिकों को यूनिट के हिसाब से चार्जिंग का पैसा देना होगा। खुदरा पेट्रोल एवं डीजल बिक्री केंद्र संचालित करने के लिए इस दिन तक करें आवेदन। Bihar सरकार के सहकारिता विभाग के द्वारा प्राथमिक कृषि साख सहयोग समितियों पैक्स द्वारा अब खुदरा पेट्रोल एवं डीजल बिक्री केंद्र संचालित करने हेतु पात्र बनाया गया है, ताकि वे खुद को एक मजबूत वित्तीय आधार के साथ बहुउद्देशीय सोसाइटी में बदलने में सक्षम हो सके। ऐसे में अगर आप भी उन लोगों में हैं जो खुदरा पेट्रोल एवं डीजल बिक्री केंद्र संचालित करना चाहते हैं तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि ऐसा करने के लिए आवेदन की अंतिम तिथि सत्रह अक्टूबर दो तेईस तक निर्धारित की गई है। वहीं अगर इससे जुड़ी अधिक जानकारी आप हासिल करना चाहते हैं तो इसके लिए आप website H T T P S colon slash slash petrol pump dealer चयन डॉट इन पर जा सकते हैं या एक आठ शून्य शून्य एक आठ शून्य शून्य एक एक शून्य पर कॉल कर संपर्क कर सकते हैं। इस फिल्म में दिखने वाले हैं Bihar के Lal Kishan Kumar. Bihar के युवाओं में किसी प्रकार की कला की कोई कमी नहीं है, यह तो कई बार सिद्ध हो चुका है। इसी कड़ी में एक और ऐसी ही एक खबर सामने आई है। दरअसल Bihar के गोपालगंज के किशन कुमार बहुत जल्दी एक भोजपुरी फिल्म भारत माता की जय में नजर आने वाले हैं। मालूम हो कि यह फिल्म आज यानी कि 6 अक्टूबर को ही रिलीज होने वाली है, जो कि यूपी Bihar समेत राज्य के करीब 250 सिनेमा घरों में रिलीज की जाएगी और इसके अलावा यह film TV channel Zee Bioscope पर भी दिखाई जाएगी। आपकी जानकारी के लिए बता दें, किशन कुमार एक जिम के संचालन करते हैं और साथ ही यूट्यूब पर फिल्म से जुड़े अपडेट्स को दिखाते रहते हैं और साथ ही कई शॉर्ट्स वीडियो भी बनाते हैं। फिलहाल इनके यूट्यूब और फेसबुक पर 2 लाख फॉलोवर है। मालूम हो कि आज रिलीज होने वाली फिल्म भारत माता की जय में प्रसिद्ध बॉलीवुड गायक कैलाश खेर के द्वारा फिल्म के टाइटल सॉन्ग में अपनी आवाज भी दी गई है। Bihari पर्यटन में आज हम बात करेंगे Virayatan के बारे में। मानवता की सेवा पर ध्यान केंद्रित करने वाला यह जैन संस्थान पहाड़ियों और बगीचों के बीच स्थित है, जो अपने आगंतुकों को शांत और शांति का एहसास देता है। Virayatan दो शब्दों से व्युत्पन्न वीर जो भगवान महावीर के लिए खड़ा हो और यतन जो एक पवित्र स्थान के लिए खड़ा है बना है। यह भारत में जैन धर्म के सिद्धांतों पर आधारित एक धार्मिक संगठन है। संगठन की स्थापना आचार्य श्री चंदन जी ने 1973 में भगवान महावीर के पच्चीसवें निर्माण महोत्सव के अवसर पर की थी। संगठन के तीन मुख्य बिंदु क्षेत्र हैं: सेवा, शिक्षा और साधना। Virayatan सेवा की अवधारणा को बढ़ावा देने वाला एकमात्र जैन संगठन है। इसकी आर्ट गैलरी श्री ब्राह्मी कला मंदिर जैन धर्म के 24 तीर्थंकरों के जीवन को प्रदर्शित करते हुए उनके अहिंसा दर्शन को दर्शाने वाले बेहतरीन पर्यटक आकर्षण है। यहाँ के विशाल उद्यान क्षेत्र में विभिन्न तरह के फलों एवं फूलों के पेड़ और आसपास के पहाड़ी क्षेत्र यहाँ आने वाले पर्यटकों को ताजगी से भरपूर वातावरण का अनुभव कराते हैं। dengue के मरीजों हेतु platelets की उपलब्धता से संबंधित आवश्यक सूचना। इन दिनों Bihar में dengue के मामलों में लगातार बढ़ोतरी होती जा रही है। इसको देखते हुए स्वास्थ्य विभाग भी पूरी तरह से अलर्ट मोड में है। बता दें कि इसको लेकर अब आईपीआरडी Bihar के द्वारा एक पोस्ट शेयर कर dengue के मरीजों हेतु platelets की उपलब्धता से संबंधित आवश्यक सूचना दी गई है, जिसमें बताया गया है कि प्रायः dengue बुखार का उपचार सामान्य विधि से होती है, जिसके लिए पैरासीटामोल सुरक्षित दवा है। मरीजों में platelets की संख्या दस हजार से कम होने अथवा रक्तस्राव के लक्षण दिखने पर ही विशेष परिस्थिति में platelets चढ़ाने की आवश्यकता पड़ती है, जो कि पर्याप्त मात्रा में राज्य के कई केंद्रों में उपलब्ध है। वहीं सरकारी अस्पतालों में भर्ती मरीजों के लिए राज्य के सरकारी रक्त केंद्रों में platelets और एसडीपी निःशुल्क उपलब्ध है और सरकारी रक्त केंद्रों द्वारा निजी अस्पतालों में भर्ती मरीजों को platelets चार सौ रुपए और एसडीपी सात हजार पाँच सौ रुपए में उपलब्ध करवाया जा रहा है। वहीं प्राइवेट रक्त केंद्रों द्वारा अधिकतम प्रोसेसिंग शुल्क platelets के लिए चार सौ रुपए और एसडीपी के लिए ग्यारह हजार रुपए निर्धारित किए गए हैं।
Bihar दरोगा के लिए फॉर्म भरते समय इन बातों का रखें ख्याल। अगर आप भी उन लोगों में से हैं जो Bihar दरोगा भर्ती के लिए आवेदन करना चाह रहे हैं तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि आवेदन करने के दौरान आपको कुछ बातों का ध्यान रखना बेहद जरूरी है। मालूम हो कि आप आवेदन करने के दौरान देने वाली ईमेल आईडी कोशिश करें कि वो अभ्यर्थी के नाम पर ही अंकित हो। वहीं आवेदन करने के दौरान इस बात का भी ध्यान रखें कि बिजली या इंटरनेट की विफलता या बैंक लिंक की धीमी गति के कारण राशि की कटौती हो जाती है और पंजीकरण नहीं हो पाता है तो शुल्क राशि सात कार्य दिवस के बाद पेमेंट गेटवे द्वारा लौटा दी जाएगी। किसी भी अभ्यर्थी के द्वारा केवल एक ही आवेदन किया जाना चाहिए। एक से अधिक आवेदन पत्र भरे जाने पर उनके सभी आवेदनों को अस्वीकृत कर दिया जाएगा। वहीं जिन अभ्यर्थियों के द्वारा फर्जी नाम और पते के आधार पर आवेदन पत्र भरे जाएंगे उनके खिलाफ आवश्यक कार्रवाई की जाएगी। इसके अलावा अगर आवेदन में दिए गए जानकारी प्रमाण पत्रों से मिलान के दौरान भिन्नता पाई जाती है तो अभ्यर्थी की उम्मीदवारी रद्द कर दी जाएगी। वहीं परीक्षा से जुड़े किसी भी तरह के जानकारी प्राप्त करने के लिए अभ्यर्थी हेल्पलाइन नंबर सात दो शून्य दो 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 एक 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 पाँच, सात दो शून्य नौ पाँच दो एक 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 पाँच, आठ दो तीन पाँच छः आठ एक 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 छः और आठ दो तीन पाँच आठ चार एक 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 छः पर संपर्क कर सकते हैं। मुख्यमंत्री अल्पसंख्यक उद्यमी योजना के तहत इस दिन तक आवेदन करने का है अंतिम दिन। अगर आप भी खुद का रोजगार शुरू करना चाहते हैं तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि Bihar सरकार के उद्योग विभाग के द्वारा मुख्यमंत्री अल्पसंख्यक उद्यमी योजना के तहत अल्पसंख्यक युवाओं को रोजगार देने के लिए वित्तीय सहायता प्रदान की जाती है। बता दें कि इस योजना के तहत दी जाने वाली वित्तीय मदद 10 लाख रुपए तक की होती है, जिसमें से 5 लाख रुपए सरकार की ओर से अनुदान के रूप में दिए जाते हैं, तो वहीं इसमें से अधिकतम ब्याज ऋण मुक्त राशि अधिकतम 5 लाख रुपए की होती है। ऐसे में अगर आप भी अल्पसंख्यक युवा हैं और अपना रोजगार शुरू करना चाहते हैं तो आप 20 अक्टूबर 2023 तक इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। इससे जुड़ी अधिक जानकारी हासिल करने के लिए आप website H T T P S colon slash slash Udyami dot Bihar dot G O V dot in पर जाकर और जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। vaishali में ट्रक के तहखाने से शराब की बड़ी खेप बरामद। Bihar में पूर्ण रूप से शराबबंदी है, इससे तो हम सभी वाकिफ है, लेकिन इसके बावजूद भी आए दिन हमें शराब तस्करी से जुड़े मामले सुनने को मिलते रहते हैं। हालांकि इन पर नकेल कसने के लिए उत्पाद विभाग की ओर से जीतोड़ कोशिश की जा रही, लेकिन इसके बावजूद भी इन मामलों में कुछ खास कमी देखने को नहीं मिल रही। उल्टा शराब तस्कर के द्वारा आए दिन तस्करी के लिए नए नए तरीकों का निजात किया जा रहा है। बता दें कि ताजा मामला vaishali का है, जहां बेलसर थाना की पुलिस के द्वारा गुप्त सूचना के आधार पर छापेमारी करते हुए उत्तर प्रदेश के गोरखपुर से आ रहे एक ट्रक के तहखाने से एक सौ तिरालीस कार्टन विदेशी शराब बरामद किया गया है, जिसकी कीमत 12 लाख रुपए बताई जा रही है। इसके साथ ही पुलिस के द्वारा ट्रक चालक को भी गिरफ्तार कर लिया गया है। फिलहाल पुलिस की ओर से आगे की कार्रवाई की जा रही है।
प्रदेश के उत्तर पूर्व और दक्षिण पूर्व के जिलों में बारिश की संभावना। Bihar में बदले मौसम के बीच में अब मानसून की विदाई हो रही है। Bihar समेत पूरे देश से मानसून लौट रहा है, जिसके कारण देश के अलग अलग हिस्सों में बारिश दर्ज की जा रही है। इसी कड़ी में Bihar में भी बारिश दर्ज की गई है। मौसम विभाग की तरफ से जारी अपडेट के अनुसार प्रदेश में मानसून की एंट्री लेट से हुई थी, जिसके कारण मानसून की विदाई भी देरी से हो रही है। हालांकि यह भी कहा जा रहा है कि बारिश समाप्त होने के बाद एक बार फिर से तेज धूप निकलने की संभावना है। ऐसे में लोगों को गर्मी से परेशानी का सामना करना पड़ सकता है। छह अक्टूबर को लेकर जारी अपडेट में यह बताया गया है कि प्रदेश के उत्तर पूर्व और दक्षिण पूर्व के जिलों में एक या दो स्थानों में वज्रपात के साथ मेघगर्जन होने की संभावना है। वहीं सात अक्टूबर को लेकर जारी अपडेट में यह बताया गया है कि प्रदेश में किसी बारिश होने की संभावना न के बराबर है। दो महीने में पैसे डबल करने वाले ठग गिरोह हुए गिरफ्तार। इन दिनों Bihar में साइबर अपराध से जुड़े मामलों में लगातार बढ़ोतरी होती जा रही है। ऐसे में इन पर नकेल कसने के लिए साइबर थाना का भी उद्घाटन किया गया है। इसी कड़ी में अब nalanda के लेहरी थाना क्षेत्र की पुलिस के द्वारा दो महीने में पैसे डबल करने का झांसा देने वाले ठग गिरोह के चार सदस्यों को गिरफ्तार किया गया है, जो Bihar झारखंड के सक्रिय सदस्य हैं। इस बारे में nalanda लहरी थानाध्यक्ष दीपक कुमार के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया है कि जिन चार लोगों की गिरफ्तारी की गई है उनकी पहचान रविकांत पासवान, निरंजन पासवान, विष्णु कुमार और रविंद्र कुमार के रूप में की गई है। इन ठगों के पास से एक बड़ी अटैची में बत्तीस सौ रुपए भी बरामद किए गए हैं। बता दें कि इस बात का खुलासा तब हुआ जब एक शख्स ने अपने ही घर के फुफेरे भाई पप्पू चौधरी के खिलाफ थाने में शिकायत दर्ज करवाई थी। फिलहाल पुलिस के द्वारा इन गिरफ्तार ठगों से पूछताछ की जा रही है। पुलिस के जवान ने ही लीक किया सिपाही भर्ती परीक्षा का पेपर। राज्य में बीते एक अक्टूबर को आयोजित हुआ Bihar सिपाही भर्ती परीक्षा का पेपर लीक हो गया था, जिस वजह से इस परीक्षा को रद्द कर दिया गया। वहीं इस मामले को लेकर पुलिस के द्वारा जांच पड़ताल करते हुए कई लोगों की गिरफ्तारी भी की गई है। इसी कड़ी में अब यह जानकारी निकलकर सामने आई है कि इस परीक्षा का पेपर लीक खुद पुलिस के एक जवान के द्वारा अपने बहनोई को पास कराने के लिए करवाया गया है। ऐसे में सिपाही की गिरफ्तारी हो गई है और इसकी पहचान गया निवासी कमलेश के रूप में की गई है, जो nalanda में पोस्टेड है। वहीं सिपाही की गिरफ्तारी कर कोर्ट में पेश किया गया और वहां से जुडिशियल कस्टडी में जेल भेज दिया गया है। फिलहाल पुलिस के द्वारा इस मामले की जांच की जा रही है और इस बात का पता लगाने की कोशिश की जा रही है कि उसके पास आंसर की कहां से आया और उसने अभ्यर्थियों से कितने रुपए लिए थे, ताकि गिरोह के अन्य सदस्यों को गिरफ्तार किया जा सके। Bihar के ये दो जिले हैं देश के सबसे तीन प्रदूषित शहरों में शामिल। रेस्पायरेड लिविंग साइंसेज के द्वारा जारी की गए ताजा रिपोर्ट से यह जानकारी निकलकर सामने आई है कि देश के दस सबसे प्रदूषित शहरों में पहले स्थान पर देश की राजधानी दिल्ली बना हुआ है, तो वहीं इस रिपोर्ट में दिल्ली के बाद दूसरे स्थान पर Bihar की राजधानी patna और तीसरे नंबर पर muzaffarpur है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस रिपोर्ट के अनुसार दिल्ली सौ दशमलव एक माइक्रो घन मीटर के साथ पहले स्थान पर है और patna दूसरे स्थान पर निन्यानवे दशमलव सात माइक्रो घन मीटर के साथ है। हालांकि रिपोर्ट के अनुसार पिछले वर्ष की तुलना में patna की वायु गुणवत्ता में चौबीस प्रतिशत की गिरावट देखी गई है। वहीं इसके अलावा तीसरे नंबर पर muzaffarpur पंचानवे दशमलव चार माइक्रो घन मीटर के साथ है। अगर हम देश के सबसे स्वच्छ शहर की बात करें तो उसमें Bihar का एक भी शहर शामिल नहीं है और देश में से आठ शहर केवल कर्नाटक के हैं। जेपी नड्डा ने कैलाशपति मिश्र को दी श्रद्धांजलि और CM Nitish को कहा ये। बीते दिन बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा Bihar की राजधानी patna पहुंचे, जहां उनका स्वागत patna एयरपोर्ट पर सांसद सुशील मोदी, प्रदेश अध्यक्ष सम्राट चौधरी, केंद्रीय मंत्री नित्यानंद राय और सांसद जनार्दन सिंह सिग्रीवाल समेत कई नेताओं के द्वारा जमकर किया गया। बता दें कि patna एयरपोर्ट से जेपी नड्डा सीधे गांधी मैदान स्थित बापू सभागार पहुंचे, जहां वे बीजेपी के भीष्म पितामह कहे जाने वाले और बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष कैलाशपति मिश्र की सौवीं जयंती के उपलक्ष्य में आयोजित हुए कार्यक्रम में सम्मिलित हुए और उन्हें श्रद्धांजलि दी। वहीं इस दौरान उन्होंने Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार समेत तमाम इंडिया गठबंधन पर जमकर हमला बोला। उन्होंने कहा कि परिवारवाद वाली पार्टियों का खात्मा तय है। इंडिया गठबंधन सिर्फ देश के भ्रष्टाचार को बढ़ाएगा और बीजेपी समाज के लिए काम करता रहेगा। उन्होंने कहा कि नीतीश जेपी के विरोधियों के साथ खड़े हो गए हैं। इनकी राजनीतिक विचारधारा आज कहां पहुंच गई है, यह सभी देख रहे हैं। Bihar में दूसरों को कंधे पर बिठाना छोड़ दे। उन्होंने कहा कि बीजेपी 2024 में भारी मत के साथ जीत हासिल करेगी और फिर 2025 में विशुद्ध भाजपा की सरकार बनेगी। संजय सिंह को कोर्ट ने भेजा पांच दिनों के लिए ईडी रिमांड पर। बीते बुधवार को दिल्ली शराब घोटाले में कई घंटों के पूछताछ के बाद गिरफ्तार हुए आम आदमी पार्टी के राज्यसभा सांसद संजय सिंह को दिल्ली की राउज एवेन्यू कोर्ट के द्वारा पांच दिनों के लिए ईडी के रिमांड पर भेज दिया गया है। बता दें कि ईडी की ओर से कोर्ट से संजय सिंह के लिए दस दिनों के रिमांड की मांग की गई थी, लेकिन कोर्ट की ओर से पांच दिनों के रिमांड पर सहमति जताई गई है। ऐसे में अब संजय सिंह को अगले पांच दिनों के लिए ईडी के द्वारा पूछे गए तीखे सवालों का सामना करना पड़ेगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि संजय सिंह पर यह आरोप लगाया गया है कि उन्होंने कुछ लोगों को फायदा पहुंचाने के लिए रिश्वत के तौर पर मोटी रकम ली है। वहीं ईडी की ओर से कोर्ट में यह भी दावा किया गया है कि कुल दो करोड़ रुपए की राशि की लेन देन अलग अलग ट्रांजैक्शन कर हुई है। फिर Bihar आएंगे अमित शाह, जल्द होगी तारीख की घोषणा। एक तरफ जहां बीते दिन जेपी नड्डा Bihar पहुंचे हैं, तो वहीं दूसरी ओर अब यह खबर चल रही है कि बहुत जल्द ही एक बार फिर से गृह मंत्री अमित शाह Bihar आ सकते हैं। हालांकि अभी उनके आने की तारीख की घोषणा नहीं की गई है, लेकिन बहुत जल्द ही तारीख की भी घोषणा कर दी जाएगी। बता दें कि मीडिया में चल रही खबरों के अनुसार इस बार अमित शाह muzaffarpur में रैली को संबोधित करेंगे। माना जा रहा है कि अमित शाह अगले माह Bihar आ सकते हैं। इसको लेकर पार्टी की ओर से तैयारियां भी शुरू कर दी गई है। वहीं अमित शाह की जनसभा के आयोजन को लेकर कई जगहों के नाम पर विचार किया जा रहा है, जिसमें पिताही हवाई अड्डा, पुलिस लाइन समेत कई विकल्प शामिल है। मालूम हो कि इससे पहले अमित शाह muzaffarpur में करीब आठ साल पहले वर्ष दो हज़ार पंद्रह में आए थे। हालांकि इस दौरान उन्होंने कोई रैली संबोधित नहीं की थी, लेकिन इस बार वे जनसभा को संबोधित करने वाले हैं।
प्रशांत किशोर ने बीजेपी पर किया तीखा हमला। राजनीतिक रणनीतिकार और जनसुराज के सूत्रधार प्रशांत किशोर के द्वारा बीते दिन केंद्र सरकार पर जमकर हमला बोला गया। उन्होंने कहा कि जो आदमी सत्ता में रहता है वो कहने के लिए कुछ भी कह ले, वो इन संस्थाओं का दुरुपयोग अपने राजनीतिक और व्यक्तिगत लाभ के लिए करता है। उन्होंने कहा कि देश में छवि बनती जा रही है कि अगर आप भाजपा के साथ नहीं हैं तो आप पर रेड पड़ेगी, आपको परेशान किया जाएगा। लेकिन दिक्कत इस बात की है कि आप कल तक जिसको चोर बता रहे थे और ईडी रेड कर रही है, वही आदमी कल भाजपा में शामिल हो रहा है तो उस पर कार्रवाई रुक जाती है। उन्होंने कहा कि इससे कहीं न कहीं शक पैदा होता है कि इन एजेंसियों का प्रयोग सिर्फ अपने राजनीतिक प्रतिद्वंदी के खिलाफ किया जा रहा है। हरभजन सिंह ने सूर्य कुमार यादव को लेकर दिया बड़ा बयान। पूर्व ऑफ स्पिनर हरभजन सिंह के द्वारा इंडिया टुडे कॉन्क्लेव में बातचीत करते हुए सूर्य कुमार यादव को लेकर एक बड़ा बयान देते हुए कहा गया कि मेरा ध्यान सूर्य कुमार पर है, वो एक्स फैक्टर हैं, अगर वो लय में आते हैं तो आपको केवल मैच ही नहीं बल्कि टूर्नामेंट जिता देंगे। अगर मैं चयनकर्ता होता तो कप्तान के बाद दूसरे नंबर पर सूर्या को चुनता। हार्दिक पांड्या गेंद पर प्रहार करने के मामले में शानदार है, अगर मैं टीम प्रबंधन का हिस्सा होता तो सूर्या को जरूर खिलाता। कौन जानता है कि टीम प्रबंधन सूर्या को मौका देगी या नहीं। उन्होंने कहा कि मुझे नहीं पता कि सूर्य कुमार यादव में ऐसा क्या है, आज मुझे उसे गेंदबाजी करने में डर लगता, लेकिन तब नहीं जब मैं चरम पर होता। वो मुझे एबी डिविलियर्स की याद दिलाता है। हमें उस तरह खेलने वाले एक खिलाड़ी की जरूरत है। अगर वो फ्लॉप भी हुआ तो भी उसे मौका देना जारी रखता। एक और खिलाड़ी है शुभमन गिल, जिनके बारे में बोलना चाहूंगा कि उनके पास ऐसा कुछ करने का मौका है जिसे हमेशा याद रख सकते हैं। भारत के इतिहास में आज की तारीख है कई कारणों से दर्ज। भारतीय दंड संहिता कानून अठारह सौ बासठ में पारित हुआ और एक जनवरी से लागू हुआ। पंजाब में उन्नीस सौ तिरासी को राष्ट्रपति शासन लगाया गया। वैश्विक मंदी के मद्देनजर भारतीय रिजर्व बैंक ने बैंकों के नकद सुरक्षित अनुपात में आधा प्रतिशत की कटौती का फैसला 2008 में किया। मुगल वंश का बारहवां बादशाह नेक्सियर का जन्म सोलह सौ उन्यासी में हुआ। गणित व भौतिकी के क्षेत्र में महत्वपूर्ण कार्य करने वाले भारतीय वैज्ञानिक मेघनाथ साहा का जन्म अठारह सौ तिरानवे में हुआ। मथुरा के प्रसिद्ध संत कृपालु महाराज का जन्म 1922 में हुआ, जिन्होंने विख्यात प्रेम मंदिर का निर्माण करवाया था। भारत में बत्तीस साल के सबसे लंबे समय तक अंपायरिंग करने वाले जीवन डी घोष का बंगाल में जन्म 1935 में हुआ। प्रसिद्ध अभिनेता एवं राजनीतिज्ञ विनोद खन्ना का जन्म 1946 में हुआ। पंजाब के स्वतंत्रता सेनानी grand old man Baba Kharak Singh का जन्म उन्नीस में हुआ। सिखों के सातवें गुरु गुरु हरराय का निधन सोलह सौ इकसठ में हुआ। क्रांतिकारी नाना साहेब पेशवा का निधन अठारह सौ अंठावन में हुआ। पंजाब के स्वतंत्रता सेनानी और grand old man Baba Kharak Singh का निधन उन्नीस में हुआ। महान स्वतंत्रता सेनानी, बैरिस्टर नेता, राष्ट्रवादी और लोकसभा सदस्य वेंगालिल कृष्ण मेनन का निधन उन्नीस सौ चौहत्तर में हुआ। मराठी साहित्यकार एवं प्रसिद्ध समाजसेवी दत्तो वामन पोतदार का निधन उन्नीस सौ उन्यासी में हुआ। जाने माने भारतीय कवि, लेखक, भाषाविद, संविधान विशेषज्ञ और प्रसिद्ध न्यायविद लक्ष्मी मल सिंघवी का निधन 2007 में हुआ। राजनीतिज्ञ महाराष्ट्र के नौवें मुख्यमंत्री बाबा साहेब भोसले का निधन 2007 में हुआ। राजनीतिज्ञ प्यारेलाल खंडेलवाल का निधन 2009 में हुआ। प्रसिद्ध भारतीय वकील, नेता एवं पश्चिम बंगाल के 19वें राज्यपाल बी सत्यनारायण रेड्डी का निधन 2012 में हुआ। राजस्थान के प्रसिद्ध क्रांतिकारी तथा समाज सेवक गोकुल भाई भट्ट का निधन उन्नीस सौ छियासी में हुआ। वायरल में आज हम बात करेंगे फ्री रिचार्ज के बारे में। सोशल मीडिया पर कई सूचनाएं वायरल होती है, लेकिन सभी सच हो ये जरूरी नहीं है। इसी कड़ी में आज हम बात करेंगे फ्री रिचार्ज के बारे में। दरअसल पीआईबी ने अपने एक ट्वीट में लिखा है कि दावा किया जा रहा है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा सभी भारतीय यूजर्स को दो सौ उनतालीस रुपए का अट्ठाईस दिन वाला रिचार्ज फ्री में दिया जा रहा है। पीआईबी ने अपने ट्वीट में आगे लिखा है कि दावा फर्जी है। भारत सरकार द्वारा यह फ्री रिचार्ज योजना नहीं चलाई जा रही, यह धोखाधड़ी का एक प्रयास है। यूट्यूब मोबाइल ऐप से गूगल हटा रहा ये ऑप्शन। नाइन टू फाइव गूगल की रिपोर्ट के अनुसार कंपनी मोबाइल ऐप में लाइब्रेरी के ऑप्शन को बदलकर यू करने वाली है। फिलहाल जब आप मोबाइल पर यूट्यूब खोलते हैं तो आपको बॉटम राइट में लाइब्रेरी का ऑप्शन नजर आता है, जिसके अंदर हिस्ट्री, प्लेलिस्ट, योर वीडियो आदि का ऑप्शन मिलता है। गूगल इस लाइब्रेरी के ऑप्शन को यू से बदलने वाला है और इसके अंदर भी कुछ छोटे बदलाव करने वाला है। नाइन टू फाइव गूगल की रिपोर्ट के मुताबिक जल्द आपको यू ऑप्शन के अंदर history, playlist, your video, download, your clips और योर मूवीज का ऑप्शन मिलेगा। वर्तमान में योर क्लिप्स का ऑप्शन लाइब्रेरी में नहीं है। इसके अलावा प्रोफाइल टैब को भी गूगल टॉप से बॉटम में शिफ्ट करने वाला है। फिलहाल प्रोफाइल का ऑप्शन हमें ऐप में टॉप में मिलता है। जल्द आपको यह ऑप्शन यू टैब के अंदर बॉटम में मिलेगा। एप्पल के साथ मिलकर भारत बनेगा नंबर वन। मोबाइल मैन्युफैक्चरिंग में भारत अब पूरी दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा मैन्युफैक्चरिंग हब बन गया है, लेकिन अब बहुत जल्द ही भारत इस क्षेत्र में चीन को पीछे छोड़ने की योजना बना रहा है और इसके लिए भारत को एप्पल की ओर से भरपूर साथ दिया जा रहा। मालूम हो कि जब से भारत में एप्पल की एंट्री हुई है और मोदी सरकार की ओर से इस सेक्टर में पीएलआई स्कीम की शुरुआत की गई है, तब से भारत में लगातार मोबाइल मैन्युफैक्चरिंग में बढ़ोतरी हो रही है। ऐसे में इस वजह से एप्पल अब भारत में अपने आप को केवल मैन्युफैक्चरिंग के मोर्चे पर ही नहीं बल्कि रिटेल मोर्चे पर भी बढ़ाने का काम कर रहा है। बता दें, काउंटर पॉइंट के मुताबिक भारत ने 2023 में असेंबल हुए कुल मोबाइल फोन में बाईस फीसदी को एक्सपोर्ट किया है। मालूम हो कि मौजूदा वित्त वर्ष में भारत के द्वारा एक दशमलव दो शून्य लाख करोड़ रुपए के मोबाइल फोन एक्सपोर्ट किए गए हैं, जिसमें एप्पल की हिस्सेदारी सबसे ज्यादा है। हम प्रतिदिन आपसे पांच ऐसे जरूरी सवाल और उससे जुड़े जवाब बताएंगे जो कि बीपीएससी, Bihar पुलिस, दरोगा समेत एसएससी जैसे अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं में काम आएंगे। सवाल इतिहास, Bihar स्पेशल, विज्ञान, करंट अफेयर्स और भूगोल से रहेंगे। पूछे गए पांचों सवाल में आपने कितना सही उत्तर दिया, कृपया करके यह हमें कमेंट करके जरूर बताएं। हमारा पहला सवाल है, हाल ही में विश्व पशु कल्याण दिवस कब मनाया गया है? ऑप्शन ए दो अक्टूबर, ऑप्शन बी तीन अक्टूबर, ऑप्शन सी चार अक्टूबर, ऑप्शन डी पांच अक्टूबर।
इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी 4 अक्टूबर। अगला सवाल, हाल ही में पीएम स्वनिधि योजना ने कितने लाख स्ट्रीट वेंडर्स को कवर करने का लक्ष्य हासिल किया है? Option A 50 lakh, option B 25 lakh, option C 75 lakh, option D 1 crore. इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए 50 लाख। अगला सवाल, Bihar में राज्यसभा की कितनी सीटें हैं? Option A 12, option B 16, option C 27, option D 19। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी 16। अगला सवाल, निम्नलिखित में किस प्रदेश से Bihar की सीमाएं नहीं लगी है? Option A Uttar Pradesh, option B Jharkhand, option C Paschim Bengal, option D Madhya Pradesh. इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी मध्य प्रदेश। अगला सवाल, Bihar समुद्र तट से कितना दूर है? Option A 100 kilometre, option B 170 kilometre, option C 200 kilometre, option D 300 kilometre. इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी 200 किलोमीटर। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारी कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है बी के प्रजापति, मोहम्मद फहीम, विकास दास, रामनबी मांझी, खुशी शर्मा, सुनील यादव, सुरेंद्र कुमार, उमेश ऋषिदेव, प्रभात जायसवाल, सभ्या झा, रवि कुमार, रामनारायण, शुभम कुमार, अरुण शर्मा, चंदन कुमार महतो, बबीता कुमारी। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके अनुसार क्या प्रशांत किशोर के कहे अनुसार केंद्र सरकार के द्वारा एजेंसियों का दुरुपयोग केवल अपने राजनीतिक और व्यक्तिगत लाभ के लिए किया जा रहा है? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। Bihar के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।